घायल तो यहाँ हर एक परिंदा है, मगर जो फिर से उड़ सका वही जिंदा है। नमस्कार साथियों, मैं राजकुमार यादव आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ आपके अपने परिवार PVRstudy में। जैसा कि आप सबको पता है, रात नौ बजे से आप बेसिक मैथ सीखते हैं बिल्कुल जीरो लेवल से। अगर आपको भी मैथमेटिक्स नहीं आती तो ये क्लास आपके लिए ही है और इस क्लास में अगले दस मिनट तक बने रहिएगा, जिससे कि आपको मैथमेटिक्स आने लगे और वो बेहतरीन तरीके से। देखिए, कुछ चीज़ें स्क्रीन पर पहले लिखी गई हैं, उसी से संबंधित सारे बातचीत होंगे। टॉपिक है conversion. आपने देखा होगा लाइफ में हर जगह काम लगता है। अ, कहीं किलोमीटर को मीटर में कन्वर्ट करना है, मीटर को सेंटीमीटर में कन्वर्ट करना है, तो कैसे करते हैं? जैसे मान लीजिए आपको अपना घर में पर्दा लगाना है, ठीक है, डोर पे पर्दे लगाने हैं, खिड़की पे लगाना है। अब घर पे आपने कॉल किया, मम्मी ने बताया कि भाई उन्होंने मापा सेंटीमीटर वाले पैमाने से, जो उससे कपड़ा वपड़ा नापते हैं, कि बेटा देखो 300 सेंटीमीटर ले आना, हम्म, 300 सेंटीमीटर ले आना। अब दुकान पे गए, दुकान वाला बोल रहा है कि कितना मीटर चाहिए, कितना मीटर चाहिए, हाँ? तो मम्मी ने बताया 300 सेंटीमीटर। अब तुम कंफ्यूज हो गए कि भाई वो तो सेंटीमीटर में बताई थी, ये तो मीटर में बता रहा है। लेकिन अगर आपको conversion आता है तो आपको मालूम है कि 1 मीटर में 100 सेंटीमीटर होता है। अगर मम्मी ने 300 सेंटीमीटर मंगाया, इसका मतलब 3 मीटर मंगाया है सीधा सीधा। बाकी और भी बहुत जगह लाइफ में इसका यूज होता है। तो आइए कुछ क्वेश्चंस हम यहाँ पे करके देखते हैं, आपको दिखाते हैं। कम समय में ज़्यादा पढ़ाने की गारंटी होगी। अगर आपका मन करेगा तो क्लास को शेयर कर दीजिएगा, अच्छा लगेगा तो, नहीं लगेगा तो कोई बात नहीं है, क्योंकि आप लोग लाइव पढ़ना चाहते नहीं, इसलिए कल लाइव नहीं चला, आपने देखा होगा। कल कौन-कौन आया था कमेंट जरूर करना। यहाँ पे आपको क्लियरिटी आ रही ना, बिल्कुल मस्त दिख रहा है ना, 720 पिक्सल में दिख रहा होगा। 1 किलोमीटर में कितना मीटर, 2000 मीटर में कितना किलोमीटर, 3.5 किलोमीटर में कितना मीटर, 10 डेका मीटर में कितना किलोमीटर, 1 किलोमीटर में कितना सेंटीमीटर, 1000 किलोमीटर में कितना मीटर। बहुत सारे सवाल बनते हैं ना, इनको कैसे करेंगे? मैं एक बहुत ही सिंपल सा लॉजिक बताऊंगा, बहुत ही सिंपल सा तरीका बताऊंगा, अगर आप अगले 10 मिनट तक हमें देखते रहेंगे बिना वीडियो को स्किप करे हुए। आइए देखते हैं, सुनिए। देखिए 1 किलोमीटर में 1000 मीटर होता है, 1000 मीटर होता है, ठीक है। तो भाई बिना किसी नियम कानून के आप ऐसा समझ लो, अगर 1 किलोमीटर में 1000 मीटर ना, तो इसका मतलब 1000 मीटर में 1 किलोमीटर होगा। जब 1000 मीटर में 1 किलोमीटर होगा तो भैया बाबू 2000 मीटर में कितना, 2 किलोमीटर। तो ये सिंपल सा है, बिना किसी लॉजिक नियम के आ गया ना। लेकिन इसमें कुछ लगेगा।
और ये अगर मैं एक छोटा सा और भी सवाल पूछ लूँ आपसे तो आप हो सकता है घबरा जाएँ। मैंने ये पूछा कि एक मीटर में, एक मीटर में आ, सिंपल सा है भैया, वो का है कि कितना सेंटीमीटर, बताइए मीटर में कितना सेंटीमीटर। देखिए जब हम पेन की लंबाई नापेंगे ना तो सेंटीमीटर का यूज करेंगे, मीटर या किलोमीटर का नहीं करेंगे ना। हाँ, लेकिन अगर आप अपने घर से अपने कॉलेज की दूरी नापेंगे तो क्या यूज करेंगे, कमेंट करके बताओ। अगर आप अपने गांव से अपने शहर की दूरी नापेंगे तब क्या यूज करेंगे ये बताओ। अगर आप अपने पेन की डुपुनी नापेंगे ये कुप्पी ऊपर, तब क्या यूज करेंगे। अगर आप पृथ्वी से सूर्य देवता की दूरी नापेंगे तो क्या यूज करेंगे। अगर आप अपने कमरे में खिड़की की ऊंचाई नापेंगे तो क्या यूज करेंगे? I means metre use करेंगे, किलोमीटर यूज करेंगे या सेंटीमीटर प्रयोग करेंगे या डेसीमीटर प्रयोग करेंगे, क्या प्रयोग करेंगे बताइए। तो हर एक जगह सिचुएशन के अकॉर्डिंग अलग अलग पैमाना यूज करते हैं जिससे कि हमें चीजें आसान हो सकें। अगर हम घर में खिड़की या दरवाजा नापेंगे तो हम मीटर का प्रयोग कर सकते हैं। अगर बहुत ही एग्जैक्ट पैमाना लेना है तो सेंटीमीटर यूज कर सकते हैं, क्योंकि सेंटीमीटर मतलब दरवाजा बहुत ज़्यादा बड़ा तो है नहीं, सेंटीमीटर में पॉइंट में भी आ जाएगा आपका। जैसे मान लो कि चार फीट का अगर दरवाजा है, थोड़ा बड़ा है, तो आपका आ जाएगा कितना भाई, चार सौ कुछ सेंटीमीटर आ गया। हाँ, एक मीटर में सौ सेंटीमीटर होता है ना, तो ऐसे ही। लेकिन अगर इसको कहो कि मीटर में नापो तो ये एक मीटर का कुछ भाग ही नहीं है, तो कैसे नापोगे? एक और भी दुनिया होती है अपनी फीट गज वाली, उसको मैं अगली एक क्लास में बताऊंगा। आप ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करेंगे, इस सेशन को शेयर करेंगे तब, ठीक है। अभी बहुत ईमानदारी से देखिए, मैं सारी बातें क्लियर कर रहा हूँ। एक मीटर में कितना सेंटीमीटर, रटना ना पड़े यार ये सब, एक पल में एक झोंके में आ जाए सब। मैं ये चीज़ आपको सिखाने वाला हूँ, बस आप हमारे साथ बने रहो। सौ सेंटीमीटर में कितना किलोमीटर बताओ, आएगा क्या? सब आएगा मेरे भाई, सब आएगा, बस आधा मिनट में आएगा। थोड़ा सा रुको, ऊपर साइड में इरेज करता हूँ। देखिए एक चीज मैं आपको बता रहा हूँ, उसी को याद रखना है बस। एक गाना याद कर लीजिए, हम तेरे बिन रह नहीं पाते वाला नहीं, ये वाला, milli centi decimetre deca hecto kilometre, milli centi decimetre deca hecto kilometre, बस इसी को याद करके रखना है। चाहे आपको लंबाई वाला निकालना है या ग्राम वाला या लीटर वाला, सारे conversion इसी में आ जाते हैं, ठीक है।
देखिए आप समझिए, पॉइंट की बात समझिए। मीटर, अगर हम एक सवाल की बात करें, बहुत सिंपल वाला, कि एक मीटर में कितना सेंटीमीटर, तो भैया सिंपल में पहले ये देखो कि हमें नीचे से ऊपर जाना है कि ऊपर से नीचे आना है। जिंदगी में जब हम लोग नीचे से ऊपर बढ़ते हैं तो बहुत मेहनत करनी पड़ती है, लेकिन ऊपर से नीचे गिरना है तो आसान होता है, लेकिन बाद में मुश्किल आती है। तो देखिए मीटर से सेंटीमीटर में जाना है मेरे भाई, तो यानी हमें ऊपर को जाना है, नीचे से ऊपर को जाना है ना। पहले अभी हम आपको ऊपर जाना ही सिखाएँगे, नीचे आना नहीं सिखाएँगे, बाद में सिखाएँगे। तो अगर ऐसी स्थिति आती है सबसे पहले आप यहाँ वन लिखोगे, बाकी कुछ नहीं करोगे, ठीक है। अब जहाँ से हम चले हैं, हाँ, उसको नहीं गिनेंगे, बाकी सब गिनेंगे एक तरफ से। इनको गिनो एक, इनको दो, बस यहीं तक आना था ना, दो हो रहा है ना, जहाँ से चलना है उसको नहीं गिनना, उसको छोड़ देना है। तो यहाँ पर अगर दो आया था वो, तो दो जीरो लगाओगे बस, यही आंसर हो गया। ये सिंपल तरीका है। अगर कहीं आपको निकालना हो, अ, देखो बहुत सिंपल तरीका बता रहा हूँ कि वन किलोमीटर में कितना मीटर, हो सकता है आपको ये याद हो, लेकिन मैं जुगाड़ बता रहा हूँ कि आप कैसे कभी ना भूलोगे। हमें किलोमीटर से कहाँ चलना बाबू, मीटर तक चलना है, समझना, किलोमीटर से मीटर तक चलना है। तो किलोमीटर को छोड़ दो, हाँ, और आगे गिनो एक दो तीन, तीन नंबर ऊपर जा रहा है ना, तो आप वन के बाद में तीन जीरो बढ़ा दोगे। उम्मीद है कभी नहीं भूलोगे, अगर आप ऐसे देखोगे तो कभी नहीं भूलेगा। अगर आपको ये कहा जाए ई एफ जी, मान लो कि हमने कहा कि बेटा दो किलोमीटर में आप बताओ कि कितना डेका मीटर, डेका मीटर, अब बताओ ये कौन बीमारी है। देखो हमें किलोमीटर से डेका में जाना है, डेका बगल में है ना, हम्म, पहले एका में निकाल लो अभी, बाद में और आगे। तो जस्ट बगल में है कि नहीं है ना भैया, तो डेका कहाँ है, ये है, तो हम इसको छोड़ के गिनेंगे एक दो, यानी एक किलोमीटर में भैया बाबू सौ डेका मीटर होता है, हंड्रेड डेका मीटर। अंडरस्टैंडिंग आ रही ना, समझ में आ रहा ना बातें, बड़े प्यार से आएगा। अभी आगे बढ़ो, अगर कहा जाए कि एक डेका मीटर में, वन डेका में कितना मीटर होता है, तब कभी भूलोगे नहीं, याद रखना ये तरीका बस। यार ये चीज याद कर लो, मिली सेंटी डेसीमीटर डेका हेक्टो किलोमीटर, कहीं काम लगेगा तुरंत फट से लिख लेना, बस साइड में लिख लो रफ पेज में, पेपर टाइम में भी हो जाएगा सब क्लियर। तो आ, डेका से मीटर में चलना है, आओ चलते हैं, पहले ये पुरानी कहानी मिटा दो।
कहाँ चलना है? डेका से मीटर में चलना है। डेकवा कहाँ का भाई? ये इधर आए, कहाँ गए बे भाई? ए भाई आजा आजा आजा। अरे बुरा नहीं मानना मेरी बात को, बस देखते रहना प्यार से। आ, ये यहाँ से यहाँ चलना है। देखिए ये जस्ट पड़ोसन है भैया, बगले में है ये, तब क्या करेंगे? आपने तो कहा था कि जहाँ से चलना उसको नहीं गिनना, अगले को गिनना है। हाँ तो एक ही गिनना है, एक ही गिनना है। तो अगर एक ही हो रहा था आप एक जीरो लगाओगे, हाँ, यानी एक डेका मीटर में दस मीटर होता है, ठीक है। दस मीटर को एक डेका मीटर बोला जा सकता है मैथ की भाषा में। समझ में आ रहा है ना? हम्म, आ रहा है ना? वैसे अगर एक सेंटीमीटर में मिलीमीटर बोलें तो कितना होगा बताना कमेंट करके, जल्दी से फटाफट बताओ। ईमानदारी से कमेंट के चक्कर में ना पड़ो चाचा एंड चाचियों, भाई बुरा नहीं मानना, बस प्यार से पढ़ते रहो, जागते रहो, इसलिए मैं ऐसा बोलता हूँ कभी कभी, तो फिर उसको बुरा नहीं मानना। एक सेंटीमीटर में कितना मीटर होगा मिलीमीटर, बताओ जल्दी से। साथियों ये क्लास दस मिनट से ज़्यादा नहीं हो सकती, ये होमवर्क है आप लोगों के लिए, इन्हें आप लोग करेंगे, ठीक है। हाँ, इन्हें आप सभी करके सातों क्वेश्चन का कमेंट करना इसी वीडियो में आकर के, कहीं भेजना नहीं है, इसी वीडियो में आके कमेंट करना, या फिर आप PVRstudy टेलीग्राम पे सर्च करना, टेलीग्राम पे आप जाकर के सारे क्वेश्चन को भेज के चेक करवा सकते हो, ठीक है, टेलीग्राम पे, या फिर आप इंस्टाग्राम पे PVRstudy सर्च करके हमें फॉलो करें और किसी भी पोस्ट में कमेंट में जाकर के सारे आंसर देंगे तो हम सब रिप्लाई करेंगे, ठीक है। इंस्टाग्राम पे, टेलीग्राम या फेसबुक पे आप कहीं भी अपने आंसर दे सकते हैं, या यूट्यूब पे। निवेदन है कोई व्हाट्सएप पे नहीं भेजेगा। हाँ, ये कल का जो वीडियो है, क्लास है, वो पूरे 20 से 30 मिनट का रहेगा। एक शर्त है, अगर आप इस वीडियो का व्यूज कल शाम तक 5000 कर देंगे, 5000 अगर आप कर देते हैं इसका व्यूज, तो कल मैं इस वीडियो को 10 मिनट की जगह 30 मिनट का दूंगा और इससे 3 से 4 गुना चीजें आप सीखेंगे। और अगर आप लोग ऐसा करते हैं तो आपका बहुत बहुत thank you होगा और उम्मीद है कि आप लोग करेंगे। मैं सामने से हट गया था, आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए फट से, एक बार फिर से ले लीजिए और करिएगा जरूर। बहुत बहुत धन्यवाद, दिल से thank you, आपने पूरा देखा। शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए, फ्री पढ़िए, घर बैठे कहीं नहीं जाना, सब कुछ सीखिए रात 9 बजे से। क्लास का टाइम शेड्यूल स्क्रीन पर है, जल्दी से स्क्रीनशॉट लीजिए, कौन सी क्लास कब चलती है, जल्दी बहुत जल्दी स्क्रीनशॉट ले लीजिए। और बाकी चीज़ें कुछ इंपॉर्टेंट हैं, वो क्या हैं वो मैं आपको बाद में बताऊंगा। आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।